नमस्कार अस्रावनेकूम सत्सिरेकाल जय जूलेराद मैं होंजी पिरेम बट्रानी और आप देख रहे हैं आलात हाजरा का प्रोग्राम हकीकरत यह है इप्टदा में आपसे दर्खासते चैनल जरू सब्सक्राइब करें दोस्तों आज हम फिर से बालीवूड की या बंबई की हिंदी फिल्म इंडेस्ट्री की बात करेंगे एक एक्टर प्रोड्यूसर है जॉन अबराहाँ आपने जुरूर सुना होगा हंक के तोर पर मश्यूर है बहुत जबरदस्ट बाड़ी है दोजार तीन में मतारिफ हुआ था उसकी पहली फिल्म जिस्म थी मैश भट की और पहली फिल्म ही जबरदस्ट कामयाब हुई थी और उसके बाद तो अभी तकरीबन बीस साल होने को आये हैं अब तक बहुत अच्छा जा रहा है खुद भी उसने कुछ फिल्में प्रोड्यूस की हैं लेकिन ज्यादा तोर पर एक्शन हीरो के तोर पर माना जाता है क्योंकि उसकी बाड़ी बहुत जबरदस्ट है और इसकी फिल्में आप रेस देखी होगी शूट आउट वडाला द आपी ताजा ताजा शारुख खान के साथ आया था पठान में और यह भी जबरदस्ट काम्याब रही है एक अधार करोड़ से ज्यादा का बिजनिस किया इसने तो इसने जान अबरहम की बात कर रहे थे कि इसने बंबई की एक सबर्ब है बांदरा ज़्यादातर एक्टर लोग जो है बांदरा में रहते हैं बहुत पोष्ट लोकल्टी मानी जाती है वहां का एक रोड है जिसका नाम है लिंकिंग रोड और उसने एक बंगला खरीदा ह है ऐसे तो साड़े अकतर करोड का है लेकिन चार करोड उसके उपर स्टेंप ड्यूटी उसने भरी है तो इसलिए आज से उसको तो पचतर करोड में पढ़ गया है लेकिन ऐसा लग रहा है कि वह इस बंगले में रहेगा नहीं क्योंकि यह जो एरिया है जो इलाका है बहुत बहुत मस्रूफ है, कमर्शल है, ऐसे तो प्राविट इंस्टिटुशन्स भी है, नेशनल कालेज, बांदरा सिद्यों का कालेज है, बहुत मशूर है, वो भी वहीं पर है, और स्टेशन के नजदीक पड़ता है, बांदरा स्टेशन के, और बहुत सबर्दस शॉपिंग प्ला उसकी जो उसका जो ये भंगला है, ये ग्राउंड पिलस टू पे मुश्तमिल है, और इसका जो इसका नाम है अभी इस वकत तो, जो है 372 निर्बन भवन, और इसकी जी अराजी है, प्लाट है इसका, वो 7722 करोन का प्लाट है, तो लग ऐसे रहा है कि वो शायर इसको उतरव कि यहां पर कोई माल या कुछ ऐसा कमर्शल पिलाजा बना सकता है, और वैसे भी आज कल के जो अदाकार हैं, वो हमेशा रेनी सीजन के लिए कुछ ने कुछ बचा के रखते हैं, और वो जमाना गुजर गया, जब अदाकार, जब अच्छा वक्त होता था तो आईश करते थ और फिर बुरे वक्त में भुके रहते थे, आज कल सब अदाकार वगयरा जो हैं, बड़ी-बड़ी इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, और हजारों करोड में खेलते हैं, इसी तरह अभी इसने जैसे ये 75 करोड का ये बंगला लिया है, अगर ये वहां पर एक कमर्शल पिलाज बनाए, तो कहते हैं कि वहां पर 800 रुपया पर स्कायर फिट का एक महीने का किराया है, इतना वो कमा सकता है, इससे वो, और लेकिन जरूरी नहीं हो सकता है, वो उसको अपने रहने के लिए इस्तामाल करें, क्योंकि बंबई में ऐसी बिग टिकट जो है ना, पर्चेस हो रही है आजकर, यानि पचीस तीस करोड की तो कोई बात ही नहीं है, लेकिन ज्यादा तर जो अदाकार या यह प्रोडूसर्स वगेरा हैं, यह बंगले नहीं खरीदते आजकर, अगर किसी के पास बंगला है भी तो उसको और ही डिवलप कराके, और उसके उपर बिल्डि का ही चलन है, बड़े बड़े अदाकार, जैसे रिशी कपूर है, सुनीलदत जो था, संजेदत उसका बेटा फिर, उन्होंने भी जो उनके अपने बंगले थे ना, उतलवा के वहां पर फिर बिल्डिंगें बनवानी, और आप वो फ्लाइट में रह रहे हैं, तो हमें नही लगता कि जौन अबराहम इस बंगले को रहने के विए इस्तमाल करेगा, ज्यादा तर यही लगता है, अच्छा इस सिलसले में हम आपको कई यसे बिक टिकट फर्चेज़ बता चुके हैं, जैसे रनवीर सिंग है, उसने डेड़ सो करोड का एक फ्लैट खरीदा था, खोल इस तरह 34 करोड का सोनम कपूर ने खरीदा, ऐसे 30-35 करोड के फ्लैट तो जैसे एक आम सी बात हो गई है बंबई में, तो हो सकता है कि जौन अबराहम भी इस बिल्डिंग को इस तरह डिवलप करे, कि उसको कमर्शल प्लादा कर गए, और उसमें से बाकि सारी ओमर के लिए क प्राया कमाता रहे, इस तरह के और भी हमने आपको बताये थे, बिक टिकट पर्चेज़ और बिक टिकट जो है, कंस्ट्रक्शन, सल्वान खान ने, जो है, काट रोड बंदरा, वह भी बंदरा में रहता है, वहां पर एक बड़ा प्लाट गिया और वहां पर एक फाइस्ट होटल बना यह पıntल पर्ग्राम किया था अपको बताया था, तो ये सारे जो आभी जैसे, अमिताः बचन है अमिताः बचन के बारे में एक तो उसके तीन चार उ बंड़ी है, अभी ताजह ताजह किया था, कि उसनेंап करोड़े है अपनी बेटी को गिफ्ट कर दिया साथ जल्सा उसमें रहता है और इसी तरह जो है ना बड़े-बड़े बंगले जो है अभी बैसे तूटते जा रहे हैं और उसकी जगां पर फ्लाइट जगा ले रहे हैं तो अमिता बचन ने अंदेरी के वीरा दिसाई रोड पर एक बड़ी बिल्डिंग बनी वहां पर पूरे का पूरी एक मन्जिल जो है खरीद दिली और फिर उसको एक बड़ी फिनेंशल कंपनी को किराया पे चड़ा दिया और वैसे भी खाली किराया यह जो अब अंदेरी तो इतना महेंगा नहीं है और वो कमर्शल भी इतना नहीं है इलाका तो उसको एक सो सत्तर उर्प्या पर इसको आरफिट का किराया मिलता रहेगा बाकी जिंदगी तक अभी वो कितना वगदेता और उसमें हर तीन साल के बाद उसको पिरवाइज करने का भी आप्शन रहता है तो हम आपको बता रह जो है एक IPL की किर्केट जो कमपनी है और इस तरह बड़ी-बड़ी इन्वेस्टमेंट्स हैं इनकी इसलिए वो जब बड़ी ओमिर के हो जाएं तो फिर उने अपने गुजारे के लिए किसी भी किसम के फिकर करने की दुरूरत नहीं रहती है एनल पास के साथ मैं आज का प पहले एक मर्दवाकिर आप से मेरी दर्खास्त है जिसकिसी सहाब या सहाब आने अब तर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अजराहे करम इसको जल से जल सब्सक्राइब करें प्रोग्राम को लाइक करें शेयर करें और गंटी का बटन डबाना नह भूले बहुत करें बाद किया हुञाभा शेक्ट लाजरा है